हाँ तो दोस्तों, यहाँ पे piramal enterprises के Q4 के रिजल्ट के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे और जानेंगे कि इसके अंदर अब आपको इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले अगर हम यहाँ पे डिविडेंड की बात करें तो थर्टी थ्री रुपीज़ का डिविडेंड यहाँ पे कंपनी ने रिकमेंड किया है। तो यानी कि अभी सेवनटीन हंड्रेड के लगभग अभी शेयर का प्राइस चल रहा है, तो उसके हिसाब से अराउंड टू परसेंट का ये डिविडेंड यील्ड निकल कर आता है। तो शेयर होल्डर्स के लिए बहुत ही अच्छी बात है। तब इसके बाद अगर हम रेवेन्यू की बात करें तो पिछले पिछला जो क्वार्टर था उसके कंपैरिजन में यहाँ पे 7.3 परसेंट का ग्रोथ हमको रेवेन्यू में देखने को मिला है और जो टोटल रेवेन्यू है वो निकल कर आया है 3401 करोड़ का। तो ऑल अराउंड यहाँ पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस यहाँ पे अच्छी ग्रोथ हमको देखने को मिली है। लेकिन जो यहाँ पे एक शॉकिंग वाली बात है वो ये है कि यहाँ पे कंपनी को 510 करोड़ का लॉस हुआ है, जबकि पिछले क्वार्टर में 799 करोड़ का प्रॉफिट हुआ था। अब देखिए ये लॉस क्यों हुआ है, 510 करोड़ के लॉस का रीजन क्या है? देखिए अराउंड 1500 करोड़ का कंपनी ने गुडविल जो है वो राइट ऑफ किया है कुछ नए लॉस की वजह से, तो उसकी वजह से यहाँ पर हमको ये कंपनी का जो प्रॉफिट है वो लॉस में जाता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन ये मेरे ख्याल से टेम्पररी है, लेकिन परमानेंट नहीं रहेगा। अब उसके बाद अगर हम ईयर ऑन ईयर बेसिस यानी कि पिछले साल के जनवरी से मार्च वाले क्वार्टर से अगर हम कंपेयर करें तो 1.7 परसेंट का ग्रोथ हमको रेवेन्यू में देखने को मिला है, यानी कि पिछले साल के कंपैरिजन में यहाँ पे रेवेन्यू कांस्टेंट रहा है। अब इसके बाद अगर हम प्रॉफिटेबिलिटी की बात करें, मतलब ईयर ऑन ईयर बेसिस, तो यहाँ पे 510 करोड़ का लॉस आया है, जबकि पिछले साल इसी सेम क्वार्टर के अंदर 1702 करोड़ का लॉस था। तो पिछले साल के लॉस से तो यहाँ पे बहुत ही कम लॉस है। तो यहाँ पे देखा जाए तो रिकवरी तो हमको देखने को मिल रही है, लेकिन हमको यहाँ पे टॉप लाइन यानी कि जो कंपनी का रेवेन्यू है उस पर फोकस करना चाहिए, क्या वो गिर तो नहीं रहा है? तो वो यहाँ पे गिर नहीं रहा है, थोड़ी भी ग्रोथ अगर देखने को मिल रही है तो वो यहाँ पे शेयर होल्डर्स के लिए अच्छी बात है। अब ये देखिए 38,223 करोड़ का मार्केट कैप, एक लार्ज कैप कंपनी है। और यहाँ पे देखिए 0.83 परसेंट का डिविडेंड यील्ड पहले था, लेकिन ये जो डिविडेंड यहाँ पे इन्होंने 33 रुपीज का डिविडेंड अनाउंस किया है, इसके बाद अराउंड 2 परसेंट का डिविडेंड यील्ड कंपनी का निकल कर आता है। अब आपको लग रहा होगा वैल्यूएशन पॉइंट ऑफ व्यू से ये काफी अट्रैक्टिव है, मतलब बहुत कॉस्टली है। देखिए 189 का प्राइस टू अर्निंग रेशियो आपको यहाँ पे दिख रहा है, लेकिन ये रिजल्ट के बाद जो कंपनी का अर्निंग पर शेयर निकल कर आता है वो है 56 रुपीज। कितना? 56। तो उसके हिसाब से इसका जो प्राइस टू अर्निंग रेशियो है वो अराउंड आपको 32 या 33 टाइम्स निकल कर आता है। तो वैल्यूएशन का भी कोई कंसर्न नहीं है, क्योंकि इंडस्ट्री के इंडस्ट्री का जो प्राइस टू अर्निंग रेशियो उससे भी कम वैल्यूएशन पर मिल रहा है। और piramal enterprises को अगर आप देखोगे तो एक एनबीएफसी फर्म भी है और उसके साथ में ये एक वो अपने फार्मा कंपनी भी है।
अब ये देखिए, अगर आप देखोगे तो पिछले चार साल से लगातार इसके टॉप लाइन पे कोई भी इश्यूज नहीं है, लेकिन बॉटम लाइन पे लगातार इश्यूज बनते आ रहे हैं। लेकिन 1.47 यहाँ पे था, फिर उसके बाद में पिछले साल भी वो 1700 करोड़ का लॉस लास्ट क्वार्टर के अंदर हुआ था और इस बार अभी गुडविल राइट ऑफ करने की वजह से अराउंड 500 करोड़ का लॉस कंपनी का आया है। लेकिन ये बात अच्छी है कि पूरे साल का अगर आप देखोगे तो अराउंड इस बार 1500 से 2000 करोड़ का प्रॉफिट कंपनी का निकल कर आया है। अब ये देखिए 1694 पे यहाँ पे कंपनी का शेयर अभी ट्रेड हो रहा है और अगर आप देखोगे 3229 का इसका हाई है, तो ऑलमोस्ट यहाँ पर आपको ये 50% डिस्काउंट पे ये शेयर अभी आपको मिल रहा है। अब देखिए दोस्तों, आपको पता भी होना चाहिए कि piramal enterprises ने डीएचएफएल को भी एक्वायर कर लिया है। अब आपको ऐसा लगेगा कि डीएचएफएल के इतना इतना डेट है उस कंपनी के ऊपर, उस कंपनी को कैसे चलाएगी ये कंपनी। देखिए डीएचएफएल का भली डेट बहुत ज़्यादा है, लेकिन डीएचएफएल की एक खास बात यह कि उसका मार्केट शेयर अच्छा खासा है और अगर वो कंपनी को वहाँ पे piramal enterprises अच्छा खासा market share housing finance company के अंदर अगर वो कैप्चर करने में कामयाब होती है तो यहाँ पे piramal enterprises की प्रॉफिटेबिलिटी आने वाले समय में अच्छी खासी बढ़ती हुई नजर आ सकती है। ये piramal enterprises के शेयर होल्डर्स के लिए बहुत ही अच्छी बात है। तो यहाँ पर आप इसे लॉस देख के यहाँ पे जो भी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स हैं या फिर जिनको ऐसा थोड़ा पैनिक जैसा लग रहा है, तो देखिए कोई इश्यूज वाली बात नहीं है, क्योंकि थोड़े बैड क्वार्टर्स कंपनी के लिए रहेंगे। ये बैड क्वार्टर्स की वजह से ही आपको कंपनी में अच्छे मौके मिलेंगे कि आप इनको और एक अच्छे रेट पर आप इन स्टॉक को और अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सके। अब रही बात शॉर्ट टर्म व्यू की, तो शॉर्ट टर्म व्यू मेरे ख्याल से जो 510 करोड़ का लॉस नेट में आपको दिख रहा है वो हो सकता है मार्केट नेगेटिव ले सकता है, तो इसलिए आपको उसको पैनिक नहीं होना है। जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स हैं वो बने रहिए, अगर लॉस में है तो एवरेज कीजिए। शॉर्ट टर्म के लिए कोई भी इसमें मेरे ख्याल से पोजीशन नहीं लेनी चाहिए। तो दोस्तों मैं होप करता हूं कि piramal enterprises के Q4 के रिजल्ट के बारे में आपको सब कुछ पता चल गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है तो आप कमेंट कीजिए, मैं ज़रूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.